Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे GHADAR MOVEMENT और साथ साथ कवर करेंगे Komagata Maru Incident। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। अब एग्जैक्टली अगर हम सिंपल वर्ड्स में डिफाइन करें कि GHADAR MOVEMENT एग्जैक्टली था क्या, Ghadar Movement was an Indian revolutionary organisation जिसको प्राइमरली फाउंड किया गया था पंजाबीज के द्वारा। पंजाबीज बोले तो यहाँ पर सिख्स भी थे, हिंदूज भी थे और मुस्लिम्स भी थे। अब GHADAR MOVEMENT को हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले ये देख लेते हैं कि हमारे भारत में उस समय क्या चल रहा था। देखिए 1907 के आसपास ना इंडियन नेशनल कांग्रेस में हमें स्प्लिट देखने को मिला था और ये स्प्लिट कैसे हुआ था ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो स्प्लिट हुआ था एक्सट्रीमिस्ट लीडर और मॉडरेट्स लीडर में। अब देखिए मॉडरेट्स को बिलीव था कि ब्रिटिशर्स हमें एक ना एक दिन तो आज़ाद कर ही देंगे, और जो एक्सट्रीमिस्ट है उनको लगता था कि ब्रिटिशर्स ऐसे तो हमें आज़ाद नहीं करने वाले, अगर हमें आज़ादी चाहिए तो हम आज़ादी इनसे छीन कर लेंगे। और इसी विचारधारा को लेकर स्प्लिट हुआ था। और 1905 में आपको याद आ रहा होगा कर्जन के द्वारा जब डिक्लेयर करा गया था बंगाल का विभाजन, इसको रोकने के लिए भी एक्सट्रीमिस्ट लीडर ने काफ़ी अहम रोल निभाया था। लाल पाल बाल, मैं लिख देता हूँ लाल बाल पाल और अरबिंदो घोष, इन्होंने काफ़ी अहम रोल निभाया था। लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल और बाल गंगाधर तिलक एंड अरबिंदो घोष, और भी बहुत सारे एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करते रहते थे। अब ब्रिटिशर्स को लगता था कि जो मॉडरेट्स हैं उनको तो हम कन्विंस कर ही पाए हैं कि हम आपको आज़ाद कर देंगे और ये कहीं ना कहीं हमसे कन्विंस है, लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट लीडर हैं इनको हमें सप्रेस करना होगा। तो ब्रिटिशर्स एक्सट्रीमिस्ट लीडर को सप्रेस करने में लग जाते हैं। इतने में ही 1908 में India में एंट्री होती है लाला हरदयाल जी की। ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप को त्याग कर छोड़कर India आते हैं, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल को ज्वाइन करते हैं। देखिए उस समय जज्बा फ्रीडम फाइटर्स का कि वो स्कॉलरशिप तक को भी त्याग देते हैं, और जब ये India में आते हैं तो एक्सट्रीमिस्ट लीडर का साथ देते हैं। और 1909 में ये India को छोड़ देते हैं और पेरिस चले जाते हैं, क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट को तो यहाँ पर सप्रेस करने में लगे होते हैं ब्रिटिशर्स, और पेरिस के थ्रू ये फिर अमेरिका निकल जाते हैं। अब यहाँ पर इनका क्या रोल है गदर पार्टी को स्टैब्लिश करने में, ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले इनिशियल फेज देख लेते हैं कि गदर पार्टी कैसे स्टैब्लिश हुई और क्यों हुई। देखिए हमारे India में ना जब ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे तो बहुत ही हालत ख़राब थी, जॉब अपॉर्चुनिटी मिलती नहीं थी, और आपको पता ही है टाइम टू टाइम में हमें फेमाइन भी देखने को मिलता था। ब्रिटिशर्स यहाँ से सारा पैसा अपनी कंट्री में ले जाते थे और बहुत ही बुरे हाल थे हमारे India के। तो इंडियंस यहाँ पर क्या करते थे, फॉरेन कंट्रीज जाते थे अच्छी जॉब के लिए, अपनी बेटर लाइफ के लिए, और वैसे तो आज भी जाते हैं, लेकिन उस समय हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब यहाँ पर तारकनाथ, जी डी कुमार और एक नाम यहाँ पर आप एड ऑन कर लो, रामदास पुरी, इनको रेशियल डिस्क्रिमिनेशन झेलना पड़ता है। जब ये वैनकूवर में जा रहे होते हैं तो जो ब्रिटिशर्स मतलब जो गोरे लोग हैं वो उनको थोड़ा सा अच्छे से ट्रीट नहीं करते, तो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जब इनको झेलना पड़ता है तो ये बहुत ज़्यादा इसे खफा हो जाते हैं। इनको लगता है कि अगर हमारा देश आज़ाद होता तो शायद हमें ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन ना झेलना पड़ता। अगर आज़ाद होता तो हम यहाँ करने के आते, हमारे देश में ही जॉब अपॉर्चुनिटी होती तो हम वहीं रहते। तो इसके चलते हुए तारकनाथ जी, जी डी कुमार और रामदास पुरी, ये एक तरह से वहाँ पर जो वैंकूवर में लोग हैं उनको इकट्ठा करना स्टार्ट कर देते हैं। मतलब अपनी कम्युनिटी अगर एक साथ रहेगी और यहाँ से ही हम एक मूवमेंट लॉन्च करेंगे और अपने देश को फ्री करवाएँगे। और यहाँ एक पेपर पब्लिश करते हैं तारकनाथ जी, फ्री हिंदुस्तान, और इसमें ये ब्रिटिशर्स के खिलाफ बहुत कुछ लिख देते हैं कि ब्रिटिशर्स हमारे India में इस तरह से हम लोगों की आवाज़ को दबा रहे हैं और हमारा देश गुलाम है, मतलब बहुत कुछ यहाँ पर लिखा जाता है इनके द्वारा। जब वैंकूवर गवर्नमेंट को पता लगता है कि इस तरह से यहाँ पर एक पेपर पब्लिश करा गया है इंडियंस के द्वारा, और इसके चलते हुए वैंकूवर गवर्नमेंट इंडियंस को, मतलब इंडियन इमिग्रेंट जितने भी वहाँ पर रह रहे होते हैं उनको निकालना शुरू कर देती है। फिर ये शिफ्ट हो जाते हैं कहाँ पर, यूएस में, सियाटल में, और देन यहाँ पर ये एक हाउस बनाते हैं, यूनाइटेड India हाउस, मतलब सभी इंडियंस को एक तरह से आ, इस हाउस में बुलाया जाता है, एक तरह से ज्वाइन करा जाता है, इकट्ठा करा जाता है, कुछ भी आप यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो। अब यहाँ होता क्या है कि हर शनिवार के दिन मिनिमम 25 जो इंडियंस हैं उनको बुलाया जाता है, उनको बताया जाता है कि देखो हमारे देश में ब्रिटिशर्स किस तरह से हुकूमत कर रहे हैं, हमारी आवाज़ को दबाया जा रहा है। एक तरह से देशभक्ति की भावना जागरूक करी जाती है और इनको कहा जाता है कि आप हमारा साथ दीजिए, और ये कहीं ना कहीं लिंक में होते हैं खालसा दीवान सोसाइटी के तारकनाथ हैं, जी डी कुमार जी। और जी डी कुमार जी भी एक पेपर पब्लिश करते हैं, स्वदेशी सेवक। ये जो पेपर है ना, ये आपने याद रखने हैं, डायरेक्टली पूछे जाते हैं। और उसके बाद अगर हम देखें लाला हरदयाल जी, तारकनाथ, जी डी कुमार, ये सारे यहाँ सैन फ्रांसिस्को में एक पार्टी बनाते हैं और ये पार्टी का नाम है पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन, और इसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, गदर पार्टी। अब गदर पार्टी का मेन उद्देश्य क्या होता है कि हमारे India को आज़ाद करवाना, और जितने भी फॉरेन में इंडियंस रह रहे हैं वो यहाँ पर पैसा दें, हमारे India को हम आज़ाद करवाएँगे एक टाइम में जाकर, और सभी यहाँ पर जितने भी गदर पार्टी के लोग हैं वो India में जाएँगे और वहाँ पर रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करेंगे और India को आज़ाद करवाएँगे। मेनली ये आपको यहाँ पर समझ में आ गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको मैं अच्छे से आपको समझाता हूँ। देखिए, पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन या फिर गदर पार्टी को स्टार्ट करने में या इसको एक तरह से स्टैब्लिश करने में अहम रोल किसका था? सोहन सिंह एंड हरिदयाल जी का। लेकिन एफर्ट्स यहाँ पर मैंने आपको जैसे कि बताया कि तारकनाथ, जी डी कुमार और जो मैंने आपको रामदास पुरी जी के बारे में बताया, इनके भी बहुत सारे एफर्ट्स थे और भी बहुत सारे लीडर्स थे जिन्होंने गदर पार्टी को स्टार्ट किया था। इसका हेडक्वार्टर था कहाँ पर? सैन फ्रांसिस्को, और इसको कहा जाता था युगांतर आश्रम। यहाँ पर आप हेडक्वार्टर देख सकते हो जो सैन फ्रांसिस्को में हमें देखने को मिलता था। और इन्हीं के द्वारा एक वीकली स्टार्ट करेगी और इस वीकली का नाम क्या था? गदर। एग्जैक्टली गदर का अगर हम मीनिंग देखें वो क्या होता है? रिवोल्ट।
हमें क्या करना है, रिवोल्ट करना है, शांति से तो हमारे देश को ब्रिटिशर्स नहीं छोड़ने वाले, है ना। तो इस वीकली में, ये वीकली पहले तो इंग्लिश में छपती थी, फिर इसको पंजाबी में, उर्दू में, हिंदी में छापा गया और बहुत सारी कंट्रीज़ में ये वीकली जाती थी। जैसे Canada में जो इंडियंस रह रहे थे उनको ये वीकली भेजी जाती थी, और सिंगापुर में, यहाँ पर मैं सिंगापुर को सिर्फ एस से लिख रहा हूँ तो आप लिख लेना वीडियो को पॉज करके। और Canada में और यूएसए में तो खैर पब्लिश ही हो रही है, और माल्या स्टेट में, हांगकांग में, और भी बहुत सारे नेशंस में जाती थी, जैसे फिलीपींस में और हमारे प्यारे भारत में। अब देखिए यहाँ पर जितनी भी फॉरेन कंट्रीज़ में इंडियंस रहते हैं और इंडियंस जहाँ पर रहते हैं और जहाँ पर ब्रिटिश हुकूमत है, उनको वहाँ से भी एक तरह से हटाने की बात करी जा रही थी। India से तो इनको ब्रिटिशर्स को निकालना ही था, लेकिन जहाँ पर ये ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे ना, वहाँ से भी भगाना था इनको। तो Canada, Singapore, USA, Malaya state, Philippines, Hong Kong और India में जब ये वीकली जाती थी तो उस समय वहाँ पर इंडियंस को लगता था कि हाँ अब हम कुछ कर सकते हैं, अब एक पार्टी है जिसको हम ज्वाइन करेंगे और एक टाइम ऐसा आएगा कि ब्रिटिशर्स को हम अपने प्यारे भारत से निकाल ही देंगे। क्योंकि जो गदर वीकली थी ना, इसमें कुछ ऐसे वर्ड्स हमें देखने को मिलते थे जिससे देशभक्ति की भावना जागरूक हो जाती थी। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि गदर वीकली का जो बिल्कुल स्टार्टिंग पेज था उसमें क्या लिखा होता था, what is our name, the Ghadar revolution, in what does our work consist, in bringing about a rising, where will this rising break out in India, when will it break out in a few years. यहाँ पर टाइम पीरियड नहीं बताया जाता था, ये कहा जाता था कि बहुत जल्द हम India में जाकर रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करेंगे। और उसके बाद कुछ ऐसे वर्ड्स थे जो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लोगों को प्रेरित करते थे, अंग्रेजी राज का कच्चा चिट्ठा, और 14 पॉइंट्स में एक्सप्लेन करा जाता था कि ब्रिटिशर्स किस तरह से इंडियन वेल्थ को लूट रहे हैं और अपनी कंट्री में लेकर जा रहे हैं। और फिर 2 पॉइंट्स में सजेशन दी जाती थी कि ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट आप यहाँ पर क्या-क्या कर सकते हो, और अंग्रेजी राज के दुश्मन, बहुत ऐसे वर्ड्स होते थे जिससे लोग बहुत जल्दी कनेक्ट होते थे। और ये जो प्रिंटिंग थी ना, ये किसके अंडर चल रही थी, ये नाम आपको याद रखना है, करतार सिंह। ये पूछा जाता है कि प्रिंटिंग डिपार्टमेंट कौन संभाल रहे थे, करतार सिंह जी। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। अच्छा, जब ये वीकली देश तक पहुंची तो उस समय सबको पता लग गया कि इस पार्टी के पीछे कौन है, लाला हरदयाल जी, सोहन सिंह जी। तो लाला हरदयाल जी ने एक हेट स्पीच दी होगी हमारे India में, तो उसको लेकर ब्रिटिशर्स ने सेडिशन चार्जेस लगा दिए उन पर। जब सेडिशन चार्जेस लगाए तो लाला हरदयाल जी को आ, पार्टी छोड़नी पड़ी और इस पार्टी को आ, संभाला किसके द्वारा, सोहन सिंह जी के द्वारा। मतलब जो जनरल सेक्रेटरी का पद था वो किसके पास चला गया, सोहन सिंह जी के पास। अब 1914 में ना आपको याद आ रहा होगा वर्ल्ड वार वन स्टार्ट हो गया था। अब ये डेट कौन सी थी ये तो हम लोगों को ऐसा याद करने की कोई जरूरत नहीं है, बस मंथ पता होना चाहिए। जुलाई में वर्ल्ड वार वन स्टार्ट हो गया था। अब ब्रिटिशर्स यहाँ पर मल्टीपल एरिया से इनिशिएट कर रही थी इस वर्ल्ड वार वन में। तो जितने भी हमारे गदर पार्टी के लीडर्स थे ना, उनको लगता था कि ये बिल्कुल सही टाइम है ब्रिटिशर्स को हमारे देश से भगाने का। तो यहाँ पर सबसे पहले सोहन सिंह जी जाते हैं 22 अगस्त 1914 India में, और बहुत सारे गदराइट्स भी जाते हैं जो गदर पार्टी के लीडर्स हैं या गदर पार्टी को जिन्होंने ज्वाइन किया है वो भी जाते हैं इनके साथ। और लगभग ये गवर्नमेंट का ही डाटा है, अ, अक्टूबर तेरह अक्टूबर 1914 से लेकर, सॉरी 1914, यहाँ पर 1914 से लेकर 25 फरवरी 1915 के बीच में लगभग 2312 जो गदराइट्स हैं, मतलब गदर पार्टी के जो लोग हैं, वो India जाते हैं। और ये आंकड़ा 1916 तक लगभग 10,000 के आसपास चला जाता है। अब गदर पार्टी का मेन उद्देश्य क्या था कि हम चाइना के थ्रू India में अटैक करेंगे, मतलब India में India लोगों को नहीं अटैक करेंगे, ब्रिटिशर्स पे अटैक करेंगे। चाइना के थ्रू हम जाएंगे कश्मीर, कश्मीर के थ्रू हम जाएंगे Punjab, और फिर धीरे धीरे ब्रिटिशर्स को यहाँ से खदेड़ते हुए ब्रिटिशर्स को यहाँ से बाहर ही निकाल देंगे। तो ये मेन इनका उद्देश्य था। जब ये India जाते हैं तो बहुत सारे हमें पैम्पलेट्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे गदर संदेश, ऐलान जंग, तिलक और नौजवानों उठो। तो इस तरह के जो हमें पैम्पलेट्स देखने को मिलते हैं तो उससे लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। अब इसी के बीच में एक इंसिडेंट हो जाता है, Komagata Maru incident. इसको भी थोड़ा सा हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वैसे देखो अगर हम अलग अलग डिस्कस करें तो मुझे ऐसा लगता है कि 20-20 मिनट में ये टॉपिक बहुत ही आराम से अच्छे से डिस्कस होने वाले हैं। बट चलिए अभी के लिए हम पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों को एक साथ डिस्कस करेंगे और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो कवर करेंगे। Komagata Maru incident क्या होता है कि नवंबर 13 में ना कैनेडियन सुप्रीम कोर्ट अलाउ कर देती है 35 Indians को कि वो Canada में एंटर कर सकते हैं। इसको देखते हुए काफ़ी इंस्पायर्ड हो जाते हैं गुरदीत सिंह, बाबा गुरदीत सिंह। ये बाबा गुरदीत सिंह हैं जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं एक छोटे से बच्चे के साथ, जो हमने फर्स्ट स्लाइड में देखा था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है बाबा गुरदीत सिंह और ये काफ़ी इंस्पायर्ड हो जाते हैं। इनको लगता है कि अब हमारे Indians Canada में जा सकते हैं और ये एक शिप हायर करते हैं, Komagata Maru शिप का नाम होता है। और कहाँ से हायर करते हैं? सिंगापुर से। और ये शिप ने चलना कहाँ कहाँ से होता है मैं आपको एरिया बता देता हूँ। योकोहामा, योकोहामा से हांगकांग, हांगकांग से ये सिंगापुर, और सिंगापुर के बाद ये पहुंचेगी Canada. अब Canada में कहाँ पर? वैंकूवर में। अब एग्जैक्टली जब ये शिप पहुंचती है तो उसके बाद जो कैनेडियन अथॉरिटी है वो शिप में जितने भी पर्सनस होते हैं, लगभग 370 से लेकर 376 पर्सन होते हैं, उनको बाहर निकलने के लिए मतलब मना कर देती है कि आप इस शिप में ही रहें, अगर आप बाहर आएंगे तो हम आप पर अटैक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो पुलिस खड़ी है।
तो ये जो यहाँ पर शिप में लोग होते हैं मोस्टली ये Punjab से ही होते हैं और ज़्यादातर यहाँ पर सिख्स होते हैं, कुछ मुस्लिम्स होते हैं, कुछ हिंदू होते हैं। तो ये दो महीने के लिए इसी शिप पर बैठे रहते हैं, मतलब इंतज़ार करते हैं कि कब कैनेडियन अथॉरिटी अलाउ करेगी और कब हम यहाँ पर ज़मीन पर उतरेंगे। देखो शिप पहुँच गई है, बस यहाँ पर पानी में शिप खड़ी है, लेकिन ज़मीन पर उतरने की इनको परमिशन नहीं दी जा रही। और इसी के चलते हुए जो पैसेंजर हैं वो यहाँ पर रिक्वेस्ट करते हैं और रिक्वेस्ट जब करते हैं तो शोर कमेटी बनाई जाती है। शोर कमेटी किसके अंडर बनाई जाती है? हुसैन रहीम, सोहन लाल पाठक, बलवंत सिंह। और ये जो कमेटी थी ये भी ऐसा कुछ नहीं कर पाई थी क्योंकि वर्ल्ड वार वन स्टार्ट हो गया था और वर्ल्ड वार वन जैसे ही स्टार्ट हुआ था तो उस समय ब्रिटिशर्स के द्वारा यहाँ पर अनाउंस करा गया था कि जो जो जहाँ से भी आया उसको वहाँ वहाँ वापस करा जाए, किसी को भी अलाउड नहीं होगा कि वो दूसरी कंट्री में जाकर प्रवेश करे। तो ये शिप जब वापस होती है दो महीने के बाद, और आप देख ही सकते हो कि फ्रस्ट्रेशन लेवल कितना हाई होगा उस समय जब ये शिप वापस रिटर्न करती है India. और जैसे ही India में रिटर्न करती है बज बज नियर अबाउट के कलकत्ता, और जैसे ये लोग नीचे उतरते हैं तो पुलिस वालों के साथ झड़प हो जाती है। जब झड़प होती है तो 22 लोग यहाँ पर मारे जाते हैं, 200 के आसपास लोगों को यहाँ पर अरेस्ट करा जाता है और बहुत सारे लोग यहाँ से भाग जाते हैं। और फिर यही गुस्सा एक तरह से किक देता है GHADAR MOVEMENT को, और GHADAR MOVEMENT को लगता है कि हमारा जो ये जो मतलब ब्रिटिशर्स की जो हुकूमत है उसको हमें यहाँ से भगाना है। और जो ये इंसिडेंट है, ये इंसिडेंट जैसे कि मैंने आपको बताया कि किक देता है इस पूरे के पूरे मूवमेंट को। अब GHADAR MOVEMENT का क्या यहाँ पर इनिशिएटिव था कि हम चाइना से एंटर करेंगे, फिर Punjab वाले रीजन में, सॉरी कश्मीर वाले रीजन में, फिर Punjab वाले रीजन में, और धीरे धीरे ब्रिटिशर्स को India से भगा देंगे। अब देखो GHADAR MOVEMENT की सबसे बड़ी कमी क्या रही, वो चलो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ, पहले ये देख लेते हैं कि एग्जैक्टली गदराइट्स ने किस तरह से Punjab में इस मूवमेंट को चलाया। जब Komagata Maru incident हुआ उसके बाद ये मूवमेंट हमें काफ़ी तेज़ी से देखने को मिला और टारगेट अटैक रखे गए कुछ एरियाज जहाँ पर ब्रिटिशर्स की, ऐसे समझ लो ब्रिटिशर्स की जो सेना वहाँ पर रहती थी, फिरोजपुर, लाहौर, रावलपिंडी, ये गढ़, इसको गैरिसन्स को क्या कहा जाता है, गढ़, ये एरियाज जो जहाँ पर ब्रिटिशर्स का गढ़ था। लीडर्स रास बिहारी ये बहुत बाद में ज्वाइन करते हैं, जो लोकल लीडर्स हैं सचिन सन्याल, विष्णु गणेश पिंगले, ये बहुत लेटर ऑन ज्वाइन करते हैं। उसके बाद रिजल्ट क्या होता है कि ये प्लान पूरा का पूरा पहली ब्रिटिशर्स को पता होता है और ब्रिटिशर्स सप्रेस कर देते हैं। रास बिहारी बोस यहाँ से भाग जाते हैं जापान में ब्रिटिशर से बचते हुए, और फिर पता लगता है कि 1916 में इन्होंने जापान में शादी कर ली है ना। चलो सिंगापुर म्यूटिनी एक बार देख लेते हैं कि GHADAR MOVEMENT के चलते हुए सिंगापुर म्यूटिनी हुई थी। यहाँ पर अंडर जो जमादार चिश्ती खान, जमादार अब्दुल घानी और सूबेदार दाऊद खान थे, इनके अंडर ये म्यूटिनी हुई और इसमें 37 को एग्जीक्यूट कर दिया गया। बाद में ब्रिटिशर्स के द्वारा 41 को ट्रांसपोर्टेड फॉर लाइफ का एक तरह से सज़ा दी गई। और करतार सिंह जो मात्र 19 साल के थे और इन्होंने Punjab में एक जो Punjab वाला रीजन है, यहाँ पर म्यूटिनी करी थी। अब्दुल्ला जी को अम्बाला में फांसी दे दी गई थी। तो ये जो GHADAR MOVEMENT था ना, इसको सप्रेस कर दिया था ब्रिटिशर्स ने। ज़्यादा यहाँ पर GHADAR MOVEMENT अपना इम्पैक्ट नहीं बना पाया था, जैसे 1857 की जो क्रांति हुई थी। इसके पीछे के रीजंस क्या हैं वो भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखो जो गदराइट्स थे ना, इन्होंने बेसिकली यहाँ पर बहुत सारे पर्सन्स को अपनी पार्टी में ज्वाइन करवा लिया। बहुत सारे पर्सन्स थे, लगभग दस पंद्रह हज़ार यहाँ पर जो गदर पार्टी को जिन्होंने ज्वाइन किया था। अब सबसे बड़ी कमी क्या रही, इन्होंने एक तरह से चालाकी करी। इन्होंने बहुत सारे गदर जो जो मतलब पर्सन्स थे उनको ब्रिटिशर्स आर्मी में ज्वाइन करा दिया, जो इंडियन ब्रिटिश आर्मी थी उसमें ज्वाइन करवा दिया। अब ये यहाँ पर ज्वाइन क्यों करवाया इन्होंने? इनको लगता था कि जो ब्रिटिशर्स की जो वेपन्स हैं वो हम यहाँ से निकाल पाएँगे और जो इन्फॉर्मेशन है वो निकाल पाएँगे। लेकिन यहाँ पर ब्रिटिशर्स भी बड़े चालाक होते हैं, ब्रिटिशर्स की भी सीआईडी बहुत तेज़ होती है। तो ब्रिटिशर्स भी यहाँ पर यही करते हैं, बहुत सारे अपने जो खबरी होते हैं वो इस पार्टी में ज्वाइन करवा देते हैं और वो इंटरनल जो खबरें होती हैं वो ब्रिटिशर्स को देते रहते हैं। अब जैसे ही गदराइट्स इंडियन इंडियन जो रेलवे स्टेशन है या India में उतरते हैं, जहाँ जहाँ इनकी लोकेशन होती है, जहाँ जहाँ पर ये आते हैं, वहाँ वहाँ से ब्रिटिशर्स इनको कैप्चर करना स्टार्ट कर देती है। और मोस्ट प्रॉब्ली मैं आपको यहाँ पर आंकड़ा देता हूँ, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो गदर लीडर्स थे उनको रेलवे स्टेशन से ही ब्रिटिशर्स ने अरेस्ट कर लिया। तो आप देख लो कि ब्रिटिशर्स के पास कितनी पुख्ता यहाँ पर सबूत होते थे, कितनी पुख्ता इन्फॉर्मेशन होती थी, इनकी सीआईडी उस समय कितनी स्ट्रांग होती थी, मतलब जो इनके खबरी थे वो कितने स्ट्रांग होते थे। और अगर कोई लीडर यहाँ पर बच जाता था गदर पार्टी का और वो अपने गाँव में जाता था, तो गाँव में जो ज़मींदार थे वो पहले इनके लॉयल थे, वो इनको खबर दे देते थे कि भाई ऐसे कोई बाहर से पर्सन आया है और हमें लगता है कि ये गदर पार्टी से, इसको आप अरेस्ट कर लो। तो इसके चलते हुए गदर पार्टी जैसी India में गदर पार्टी के लीडर आए तो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तो वैसे ही जो बड़े बड़े लीडर्स थे उनको ब्रिटिशर्स ने अरेस्ट कर लिया। और एक था फाइनेंशियल इशू। अब यहाँ पर गदर पार्टी का जो मूवमेंट था और प्लान था वो तो काफ़ी अच्छा था, है ना, लेकिन इसको एग्जीक्यूट करने के लिए पैसा भी तो चाहिए था। चाइना से कैसे आपने एंटर करना है और then किस तरह से आपके पास हथियार होने चाहिए, ये सारी चीज़ें भी तो हमारे को कहीं ना कहीं ज़रूरी हैं। तो फाइनेंशियल इशू कहीं ना कहीं हमें देखने को मिला। और जैसे कि मैंने आपको बताया India में आते ही इनको अरेस्ट कर लिया गया और इन्होंने बहुत सारी कंट्री से हेल्प भी मांगी, जैसे अफगानिस्तान, टर्की, जर्मनी, चाइना और और भी कंट्रीज आप यहाँ कंसिडर कर सकते हो, लेकिन उन कंट्रीज़ ने मना कर दिया। जर्मनी ने यहाँ पर इसलिए हेल्प कर दी कि चलो यूनाइटेड किंगडम के साथ हमारा टसल चल रहा है और वर्ल्ड वार वन में हम एक दूसरे के एंगेज्ड हैं, तो जर्मनी ने यहाँ पर हेल्प कर दी थी। लेकिन इतना ज़्यादा इन्होंने कोई एफर्ट्स नहीं करे थे, वेपन्स दे दिए थे कुछ और कुछ यहाँ पर ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करवा दी थी, लेकिन जर्मनी ने अपने सोल्जर्स नहीं भेजे थे। तो ये भी एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक रहा GHADAR MOVEMENT के फेल होने में। तो देखिए GHADAR MOVEMENT को हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस करा और जो जो पॉइंट्स थे मैंने आपको बताए। और अगर इन केस आपका कोई डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट करिएगा। और ये जो पीपीटी है आपको बहुत जल्द मिल जाएगी Telegram Channel पर, और जो जो पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं इनको अच्छे से देखना, और जितने भी आपके डाउट्स होंगे मोस्ट प्रॉब्ली क्लियर हो जाएंगे। अगर इनकेस आपका डाउट है मैं फिर कहूँगा कमेंट सेक्शन में पोस्ट करेगा। अपना ध्यान रखिए और इस सेशन में इतना ही। चलिए बाय बाय, टेक।